Hello guys, welcome to the Manoeuvre Education. So finally सारी cet की डेट्स आउट हो चुकी है, चाहे वो MH law CET हो, B.Ed CET हो, MBA CET और even the MCA CET, B.Ed के कोई रिस्पेक्टिव इंटीग्रेटेड प्रोग्राम हो, चाहे वो ग्रेजुएशन रिलेटेड हो, चाहे वो मास्टर प्रोग्राम हो। गाइस सारी डेट्स आउट हो चुकी है। Right now one more question comes in the mind, what are the things to be carried during examination, what are the things to carry, क्योंकि बर्डन बहुत सारा है। हमारे प्रिपरेशन का बर्डन है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हमें चाहिए उसका बर्डन है, कौन कौन सी चीजें हमें एग्जामिनेशन सेंटर तक लेकर जाना है उसका भी बर्डन है। So don't worry about all those things, get proper information on our YouTube channel with respect to the Maharashtra CET. Okay guys, so Maharashtra CET 2021 का एग्जाम लिखते समय आपको क्या क्या लेकर जाना है, watch this particular video till the end. So first one, that is nothing but your hall ticket. Okay guys, so admit card download कर लो, इसकी एक सॉफ्ट कॉपी आपको आपके पास रखनी है। एंड सेकंड थिंग, जो प्रिंट लेकर जाने वाले हो उस पर यहाँ आपका सिग्नेचर चाहिए। ओके, सो यहाँ जैसे मैंने यहाँ सिग्नेचर कर लिया। सेकंड थिंग, यहाँ आपको सुपरवाइजर का सिग्नेचर भी लेना है, ये आपकी हार्ड कॉपी हो गई। अब सिग्नेचर में यहाँ कोई मिस्टेक करना नहीं है गाइस। ओके, जो भी आपको वेन्यू दिखाया गया है, जो भी आपकी डेट यहाँ लिखी गई है, एग्जाम का टाइम क्या है, उससे पहले आपको बिफोर एग्जाम 30 मिनट्स प्रायर आपको पहुंच जाना है। ओके गाइस, लेट करोगे तो एग्जाम में बैठने नहीं मिलने वाला। सेकंड थिंग, फर्स्ट आपका हॉल टिकट हो गया, सॉफ्ट कॉपी भी रखनी है, again I am saying, and hard copy भी अपने साथ रखनी है। हार्ड कॉपी पे आपको सिग्नेचर लेना है, ध्यान में रखना है। उसके बाद सेकंड थिंग क्या करनी है आपको, ये सारे इंस्ट्रक्शंस है, ये सारे गो थ्रू कर लेना है। सारे इंस्ट्रक्शन एक बार ध्यान से देख लो गाइस, क्या लेकर जाना है क्या लेकर नहीं जाना है, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन है in mind and lot of students is sir हमें क्या क्या लेकर जाना है, कौन सा आईडी प्रूफ लेकर जाऊं। नाउ कौन कौन से फोटो आइडेंटिटी प्रूफ्स आप लेके जा सकते हो guys. So best one, Aadhaar card का यूज करना है, बस आधार कार्ड लेकर जाओ। वोटिंग आईडी लेके जाते हो that's okay, driving licence लेके जाते हो गुड, बट यहाँ लर्निंग लाइसेंस वैलिड नहीं है, लर्निंग लाइसेंस आप लेके नहीं जा सकते। पैन कार्ड लेके जा सकते हो, पासपोर्ट लेके जा सकते हो। बेस्ट ऑप्शन क्या है गाइस, आधार कार्ड। अब आधार कार्ड में काफी सारे स्टूडेंट्स के नाम भी चेंज हुए होंगे। So all those female candidate जिनकी शादी के वजह से माइट भी उनके नेम चेंज हो चुके हैं, फर्स्ट नेम, मिडल नेम और सर नेम, जो कुछ भी चेंज हुआ है। अब यहाँ आपको क्या करना है, you have to make an affidavit और आपको ये साथ में लेकर जाना है। जैसे कि किसी का नाम है XYZ, okay, and after marriage उसका नाम चेंज हो जा रहा है XAB, क्योंकि आपका मिडल नेम भी चेंज हुआ है, सर नेम भी चेंज हुआ है। अब यहाँ आपको एफिडेविट बनाना बहुत जरूरी है गाइस, और गैजेटेड भी होना चाहिए। सो वापस मैं यही कह रहा हूँ, ध्यान रखना है, आधार कार्ड पे अगर नाम अलग है और फिर बाद में आपने एप्लीकेशन फॉर्म अगर अलग नंबर से फिल किया है तो एडमिट कार्ड पे भी नाम अलग होने वाला है। सो मैच होने चाहिए दोनों। Okay guys, photo should be clear, आपका फोटो भी काफी क्लियर होना चाहिए ताकि आप मैच हो सके, तभी तो बैठने देंगे आपको एग्जाम में, राइट। सो यहाँ मिस्टेक नहीं करनी है। जो जितने भी फीमेल कैंडिडेट्स हैं, जो भी मेल कैंडिडेट्स हैं, जिन्होंने भी नाम चेंज किया है अपना, उसका एफिडेविट अपने पास रखो और लेकर जाओ। Okay, now it is clear guys, Aadhaar card लेकर जाना है सबसे बेस्ट ऑप्शन, और अगर नाम में कुछ भी फर्क है तो आपको एफिडेविट बनाकर लेके जाना है। Okay, that's it. अब बात करते हैं थर्ड पॉइंट की, मटेरियल्स एंड अदर्स। अब इसमें आपको क्या लेकर जाना है, either ball point pen, mostly black, okay, otherwise आप ब्लू भी लेके जा सकते हो। सो ब्लैक एंड ब्लू ये दो पेन आपके पास होने चाहिए, that's it. Thereafter disability certificate. Now in case of all those candidate जिन्होंने स्क्राइब के लिए ऑप्ट किया है, if they have more than 40% disability guys, disability certificate बनाकर ले लो। स्क्राइब प्रोफॉर्मा है वो भी फिलअप कर लो, ड्यूली साइन, ठीक है, दोनों की साइन होनी चाहिए, सिग्नेचर होने चाहिए। अगर आपने एक्स्ट्रा टाइम के लिए ऑप्शन सेलेक्ट किया है उनको भी डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट लेकर जाना बहुत जरूरी है। Okay, so scribe proforma, disability certificate, ball point pen, आपको आधार कार्ड लेकर जाना है एक, एंड the first one आपका admit card, that's it guys. Okay, अब वाटर बॉटल लेकर जा सकते हो, बट अंदर सेंटर के अंदर लेके नहीं जा सकते। After sanitiser लेके जा सकते हो, बस अंदर लेके नहीं जा सकते। मास्क लेकर जा सकते हो, जहां एग्जाम होने वाला वहां एंट्री नहीं है गाइस। ओके, सो स्टूडेंट्स काफी होशियार है हमारे, सैनिटाइजर की जो लेबल है ना उसमें भी सारे फॉर्मूलेज वगैरह लिख कर लेके जा सकते हैं। तो cet को डर है, ठीक है, आपको ऐसा कुछ भी लेकर नहीं जाना है, जो भी लेकर जाओगे आपको बाहर ही रखना होगा। एग्जाम सेंटर के अंदर जब आप एंट्री करोगे गाइस, ऑनलाइन एग्जाम दोगे तो आपके पास कुछ नहीं होना चाहिए था। Even don't keep blank paper, ठीक है, ब्लैंक पेपर भी आपको लेकर नहीं जाना है, आपको वहां मिलने वाला है। ओके, कैलकुलेटर भी आपको लेकर नहीं जाना है, आपको कुछ चीजें लेकर नहीं जानी है, ना आपको मोबाइल फोन होना चाहिए, ना कैलकुलेटर होना चाहिए। ओके, ये सारे कुछ भी चीजें आपको लेकर नहीं जाना है। सो that's it guys, बहुत सा सिंपल प्रोसेस है, कुछ नहीं करना है, बस आईडी प्रूफ, आपका एडमिट कार्ड हो गया, एक बॉल पॉइंट पेन हो गया, बस एग्जाम हॉल में बैठना है, एग्जाम देना है। टारगेट वही रखना है guys, only top colleges. Okay, you should target the top colleges only, बस उसके हिसाब से प्रिपरेशन करना है। सो that's it. अगर प्रिपरेशन में अभी भी कुछ डाउट्स है, क्वेरीज है guys, just ask me in the below comment section, we try to answer all of your queries. बहुत सारी वीडियोस हमने बना रखी है on the YouTube portal, watch all those video, strategy बना लो, कहाँ प्रॉब्लम आ रही है, कहाँ प्रॉब्लम नहीं आ रही guys. You can also enroll for our sectional package, mock test भी देना है, call on respective numbers, visit our website manual2.com for all exam updates and notifications. You can also follow our social media handles such as YouTube, Facebook, Insta, and you can also join our Telegram group. Once again guys, if you have any doubts, just ask me in the below comment section. That's it. All the best for your preparation. See you in the next video.